Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. मैं हूं चेतना। आज हम डिस्कस करने वाले हैं vowel and Consonants, because मेरे पास काफ़ी सारे मैसेज आ रहे थे कि मैम अगर आप vowels and Consonants के ऊपर कोई वीडियो बना दें तो इससे हमारे बच्चों को काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं vowel and consonants. So video start करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं KidsLearningFun पे और आपको वीडियो जो है वो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं उसके अंदर लेटर्स होते हैं, और लेटर्स कितने होते हैं? अल्फ़ाबेट्स के अंदर लेटर्स होते हैं 26, यानी कि in alphabets we have 26 letters. और इन लेटर्स के अंदर हमारे vowels and Consonants यानी कि बोथ दोनों ही होते हैं। क्या क्या होते हैं? Vowel and consonant. तो vowels कौन से होते हैं पहले हम वो सीखेंगे। तो vowels होते हैं हमारे ए ई आई ओ यू। तो यहाँ पे हमने एक डायग्राम ड्रॉ किया हुआ है, इसके अंदर हम लिखेंगे हमारे vowels. तो चलिए अब हम लिखेंगे vowels. A E I O U, ये हमारे vowels हैं। कौन कौन से हैं? ए ई आई ओ यू। इसके अपार्ट जितने भी हमारे लेटर्स होते हैं अल्फाबेट्स में वो हमारे कहलाते हैं कॉन्सोनेंट। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं हमने लिखे हैं, तो हम इनको सबसे पहले सर्कल करेंगे। A E I O and U. तो कितने हुए बच्चों ये? 1 2 3 4 5। So in 26 letters we have 5 vowels. और ये जितने बचे हुए आपको दिख रहे हैं ना, जिनके ऊपर हमने सर्कल नहीं किया है, इन्हें हम कहते हैं कॉन्सोनेंट। क्या कहते हैं बच्चों? कॉन्सोनेंट। सो 26 लेटर्स में 5 हमारे vowels होते हैं एंड बाकी के बचे हुए जितने भी लेटर्स हैं हमारे वो हमारे कहलाते हैं कॉन्सोनेंट। और कितने बचते हैं बच्चों? 21 लेटर्स बचेंगे, वो बनते हैं हमारे कॉन्सोनेंट। तो चलिए अब हम इसको फटाफट से यहाँ पे लिख लेते हैं जो भी हमारे कॉन्सोनेंट है। यहाँ पे है बी, सी एंड जी। तो हमने यहाँ पे लिखे हैं हमारे vowels एंड इनके अलावा जो लेटर्स बचे थे वो है हमारे कॉन्सोनेंट, तो हमने यहाँ पे लिखे हैं कॉन्सोनेंट। तो चलिए इनसे रिलेटेड अब हम एक एक्सरसाइज को करते हैं। So let's find out some vowels because we have a question, find out the vowels. यहाँ पे हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और इन वर्ड्स में से हमें फाइंड आउट करने हैं। क्या फाइंड आउट करने हैं बच्चों? Vowels फाइंड आउट करने हैं। तो vowels कौन से हैं हमारे? ए ई आई ओ यू। तो चलिए देखते हैं। C A T, A, A is a vowel.
Sun, S U N, U is the vowel. Moon, O O, double O है ना, तो ये हमारे vowels हैं। Ear, E A R, so E और ए हमारे वॉवल हैं। Bat, E, pencil, E and I, E and I. So इसी प्रकार से आपको बाकी vowels भी जो है वो फाइंड आउट करने हैं। सो चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। Find out the consonants. पहले हमने क्या फाइंड किए थे? Vowels, एंड अब हम फाइंड आउट करेंगे Consonants. तो फर्स्ट वर्ड है हमारा बुक। तो बुक में हमारे कौन कौन से कॉन्सोनेंट है? B and K, because O हमारा वॉवल है तो हम लिखेंगे यहाँ पे B and K. Pen, P N. Pillow, P L L W. Eyes, C. Apple, P P L. ये हमारे कॉन्सोनेंट है। सो, इस प्रकार से वर्कशीट बना के आप बच्चों को डिफ्रेंशिएट करवा सकते हैं vowels and Consonants के बीच में। So next we have again one more question, colour the vowels pink and consonant blue. So यहाँ पे हमें कुछ बॉक्स दिए गए हैं और इन बॉक्स के अंदर कुछ कैपिटल लेटर्स लिखे हैं एंड कुछ स्मॉल लेटर्स लिखे हैं। तो जो vowels हैं उन पे हमें बच्चों से कौन सा कलर करवाना है? पिंक, एंड कॉन्सोनेंट के ऊपर हमें करवाना है ब्लू। तो ये एक्सरसाइज भी आप बच्चों को घर पे बना के दीजिए, जिससे उनकी जो vowels and Consonants है उसकी जो रिमेम्बरेंस है वो स्ट्रांग हो और वो बार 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 जब भी आप उनको कोई भी एक्सरसाइज करवाते हैं या पढ़ाने बैठाते हैं तो आप एक या दो बार उनको बीच में ज़रूर पूछिए कि vowels क्या होते हैं एंड Consonants क्या होते हैं, जिससे उनको अच्छे तरीके से रिमेंबर रहेगा और वो कभी भी नहीं भूलेंगे। सो, बच्चों, आज हमने पढ़ा है vowel and Consonants के बारे में। I hope आज की वीडियो से आप लोगों को vowels and Consonants के बारे में सभी बातें क्लियर हो गई होंगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना है, साथ ही बेल नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जाके आपको क्लिक करना है ताकि आने वाली सभी KIDSLEARNINGFUN की वीडियोस आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाए। Thank you.